Hello friends, welcome back to my channel. आप सबने बहुत तरह की खीर खाई होगी। आज हम बनाएंगे भुनी हुई सेवइयाँ की खीर, जिसको हम दूध वाली सेवइयाँ भी कहते हैं। ये बहुत ही लाजवाब बनती है। इसको बनाना बेहद ही आसान है। ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने भुनी हुई सेवइयाँ ली हैं, जिसको भूनना नहीं पड़ता, ये पहले से ही रोस्टेड होती है। साथ में मैंने थोड़े से मेवे लिए हैं, इनको कट कर लिया है। अब मैंने कढ़ाई ली है, उसमें मैं दो चम्मच के करीब घी डालूंगी। घी डालने के बाद उन मेवे को हम भून लेंगे, थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेंगे। मेवे रोस्ट करने से इनका फ्लेवर अच्छा आता है। इसको ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, मात्र एक से दो मिनट तक। ये हमारे मेवे भून चुके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। सभी मेवे निकालने के बाद अब उसी कढ़ाई में हम दूध को डालेंगे। दूध हमारा एक किलो के करीब है। दूध को हम उबाल आने तक पकाएंगे। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दूध में उबाल आने तक दूध को गर्म करेंगे। अब देखिए दूध में हमारे उबाल आने लग गया है। अब इसमें हम सेवइयाँ को डाल देंगे। सेवइयाँ हमारी लगभग ढाई सौ ग्राम है। अब इसको डालकर अच्छी तरह मिला देंगे। पाँच मिनट तक सेवइयाँ को हम पकाएंगे, जब तक दूध में अच्छी तरह उबाल ना आ जाए और सेवइयाँ हमारी थोड़ी दूध में अच्छी तरह ऑब्जर्व ना हो जाए, सेवइयाँ फूल ना जाए, तब तक पकाएंगे। आप देख सकते हैं सेवइयाँ ने दूध को काफ़ी हद तक ऑब्जर्व कर लिया है, ये गाढ़ा हो गया है। अब सेवइयाँ की खीर हमारी काफ़ी हद तक तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। इस पे मैंने आधा कटोरी के लगभग चीनी डाला है। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह मिला देंगे जब तक चीनी हमारी अच्छी तरह दूध में मेल्ट ना हो जाए। चीनी डालने के बाद सेवइयाँ को हम सिर्फ दो मिनट तक पकाएंगे। इसमें मैंने कुटी हुई इलायची डाल दी है, फ्लेवर के लिए से अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसको अच्छी तरह मिला देंगे। ये हमारी सेवइयाँ रेडी है। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे जो हमने रोस्ट किए थे।
डाल के अच्छी तरह इसको मिक्स कर देंगे। ये हमारी सेवइयाँ रेडी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। बहुत ही आसान रेसिपी है। भुनी हुई सेवइयाँ से खीर बनाओ तो बहुत ही टेस्टी बनता है और आसानी से देखिए बन के तैयार भी हो जाता है। ये देखिए बनी है ना एकदम लाजवाब, आप देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर भी करें। ये हमारी सेवइयाँ रेडी है खाने के लिए।